हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineclasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं women military police की भर्ती के बारे में। तो दोस्तों एक वीडियो मैं अपने चैनल पर ऑलरेडी बनाकर अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आपको वो वीडियो आई बटन पर मिल जाएगी, जाके उस वीडियो को देख लें। तो दोस्तों उस वीडियो को अपलोड करने के बाद में मेरे पास में बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, जिसमें जो कैंडिडेट्स हैं जिनके लिए इस भर्ती में अप्लाई करना है उनके लिए बहुत सारे डाउट्स आ रहे थे। उनके कुछ डाउट्स इस प्रकार थे कि सर क्या ये ऑनलाइन भर्ती मतलब ऑल इंडिया भर्ती होगी, इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से कब तक चलेंगे, मैं आसाम का रहने वाला हूँ तो इस भर्ती को मैं क्या देख सकता हूँ, हाइट कितनी चाहिए, वेट कितना चाहिए, उसके बाद में सर हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, हमारे लिए अगर हम स्पोर्ट्स किए हुए हैं, किसी भी स्पोर्ट्स से हैं तो क्या हमारे लिए बोनस मार्क्स मिलेंगे, सर मैंने एनसीसी का सी सर्टिफिकेट किया हुआ है। तो इसी तरह से दोस्तों मैं आपके लिए इस वीडियो में आया हूं आपके हर सवाल का करेक्ट जवाब देने के लिए। तो आपके सवालों का जवाब देने के साथ साथ मैं आपके लिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें और भी बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineclasses को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, कुछ मोटी-मोटी बातें बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये भर्ती जो है वो ऑल इंडिया भर्ती है। आप इंडिया के किसी भी स्टेट से रहने वाले हैं तो इस भर्ती में आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके ऑनलाइन अप्लाई दोस्तों ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। 27 जुलाई 2020 से 31 अगस्त 2020 तक इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। ठीक है, अब बात करते हैं कि भर्ती होगी कहाँ पर, मतलब प्लेस। ठीक है, तो यहाँ पर अम्बाला, लखनऊ, जबलपुर, बेंगलोर, शिलोंग और पुणे, ये जो कुछ मतलब शहरों के नाम दिए गए हैं दोस्तों, तो आपकी जो भर्ती होगी वो इन्हीं ज़िलों में, शहरों में होगी। आप इंडिया के किसी भी स्टेट से रहने वाले हैं, किसी भी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं, लेकिन आपके लिए जो आपका पीएफटी होगा, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, उसके लिए आपको इन्हीं शहरों में आकर अपना पीएफटी के लिए देना होगा। ठीक है, तो अभी चलते हैं हम आपके क्वेश्चंस की तरफ। तो क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं आपके यहाँ पे हम। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा बोनस मार्क्स के बारे में, रिटन टेस्ट। ठीक है, ये हैं आपके बोनस मार्क्स यहाँ पे जो दिए गए हैं, इनको मैं आपको बिल्कुल धीरे-धीरे करके और तरीके से बताऊंगा जिससे आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। सबसे ऊपर है यहाँ पर आप देखेंगे daughter of serviceman, daughter of ex serviceman, daughter of war widows, daughter of widows of ex serviceman. ठीक है, तो दोस्तों अगर आप इनमें से किसी से भी बिलोंग करते हैं तो जो आपके लिए बोनस मार्क्स मिलेंगे वो मिलेंगे 20 मार्क्स। मतलब हिंदी में अगर आप एक्स सर्विसमैन की डॉटर हैं, सर्विसमैन की डॉटर हैं, या फिर वॉर विडोज, अगर आपके पिताजी आर्मी में थे, आप उनके डॉटर हैं, शहीद हो गए हैं, ठीक है, इस तरह से, तो आपके लिए यहाँ पर दोस्तों दिए जाएंगे 20 मार्क्स। ओके, उसके बाद में widows of defence person who have died in harness, ठीक है, तो अगर आपकी माँ widows of defence person, sorry दोस्तों, अगर आप किसी डिफेंस पर्सन की विडोज हैं, मतलब आपके हस्बैंड आर्मी में थे और वो किसी कारण से शहीद हो गए, तो उनके लिए भी आपको 20 मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, अभी बात कर लेते हैं सबसे अच्छे टॉपिक दोस्तों एनसीसी की। तो एनसीसी में क्या है, अगर आपके पास में ए सर्टिफिकेट है तो आपके लिए 5 मार्क्स दिए जाएंगे, बी सर्टिफिकेट है आपके लिए तो आपको 10 मार्क्स दिए जाएंगे, और अगर आपके पास में सी सर्टिफिकेट है तो आपको रिटन टेस्ट नहीं देना होगा, मतलब आप ऑलरेडी केवल फिजिकल और मेडिकल करके ही क्वालिफाई कर जाएंगे। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर अभी बात कर लेते हैं हम स्पोर्ट्स की। ठीक है, स्पोर्ट्स वुमेन, तो यहाँ पर दोस्तों represented India at the international level, ठीक है, तो आपने इंडिया के लिए कभी रिप्रेजेंट किया है इंटरनेशनल लेवल पे अगर, तो आपके लिए 20 मार्क्स दिए जाएंगे। यहाँ पर मेडल का कोई भी मैटर नहीं करता है, आपने केवल रिप्रेजेंट किया, मतलब आप इंडिया के लिए किसी भी इंटरनेशनल मैच में अगर खेले हैं तो आपको 20 मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, उसके बाद में है दोस्तों represent, represented state at the senior oblique junior national level and have won any medal in individual event और have reached up to 8 position in team event. ठीक है, तो अगर दोस्तों आपने स्टेट के लिए परफॉर्म किया है जूनियर या सीनियर नेशनल लेवल गेम्स में, या आपने कोई भी मेडल जीता है, ठीक है, इंडिविजुअल मतलब आपने खुद कोई मेडल जीता है, या फिर अगर आपका गेम टीम वाइज था, जैसे दोस्तों बास्केटबॉल होता है, वॉलीबॉल होता है, कबड्डी है, ठीक है, इस टाइप का आपका कोई गेम था अगर, तो आपके लिए अपनी टीम में 8 नंबर तक अगर आप पहुंचे हैं तो आपके लिए मिलेंगे 15 मार्क्स। उसी तरह से दोस्तों आगे चलते हैं, represented college oblique university in inter university championship and have won any medal in individual event और have reached up to 6th position in the team event, तो आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। उसके बाद में इसी तरह से ये पूरे मार्क्स के बारे में दिया गया है। वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, इसलिए दोस्तों क्या है मैं आपके लिए पूरे के बारे में नहीं बता सकता। तो इस ये जो नोटिफिकेशन है इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर इस नोटिफिकेशन के लिए डाउनलोड करके और पढ़ सकते हैं। ठीक है, अभी हम दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स की। सबसे ज़रूरी है डॉक्यूमेंट्स के बारे में आपको जानना, नहीं तो क्या होगा, आप बहुत दूर से आएंगे अपने स्टेट से और आपके पास में अगर प्रॉपर डॉक्यूमेंट लेकर नहीं आएंगे तो क्या होगा कि आपके लिए डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, आप भर्ती में शामिल नहीं हो पाएंगे। तो candidates are required to bring following documents oblique certificates in original with two attested photocopies with them to the rally sites. ठीक है, तो आपके लिए क्या करना है, अपने साथ में डॉक्यूमेंट्स, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके आने हैं विद मतलब दो दो कॉपी अटेस्टेड फोटोकॉपी के साथ में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आने हैं। उसके बाद में आपके पास में हर डॉक्यूमेंट ऑब्लिक सर्टिफिकेट की एक एक ओरिजिन सॉरी दो दो ओरिजिनल और अटेस्टेड कॉपी होना जरूरी है जब आप भर्ती देखने जाएं। तो सबसे पहले है दोस्तों आपका admit card printed with laser printer on good quality paper. ठीक है, photographs twenty copies of unattested photograph, photo passport size colour photographs developed on good quality photograph paper. ठीक है, तो आपके लिए क्या करना होगा दोस्तों, वाइट बैकग्राउंड मतलब आपका जो फोटोग्राफ है, फोटो है उसका बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए और आपके लिए ये बीस फोटो लेके जाने हैं अनअटेस्टेड। ठीक है, पासपोर्ट साइज फोटो। ठीक है, पासपोर्ट साइज बीस फोटो आपको वाइट बैकग्राउंड के साथ में अनअटेस्टेड फोटो लेके जाने हैं। अनअटेस्टेड का मतलब कि उस पर किसी का भी सिग्नेचर वगैरह नहीं होना चाहिए, केवल सिंपल फोटो होना चाहिए। अभी बात कर लेते हैं एजुकेशन सर्टिफिकेट्स की। ठीक है, तो एजुकेशन सर्टिफिकेट के बारे में बताने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineclasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपको लेके जाना होगा education certificate with marksheet in original of all educational qualification achievement achieved by candidates is that matric, intermediate, graduation etcetera from recognise school oblique college board oblique university. ठीक है, तो आपके लिए क्या करना होगा दोस्तों, एजुकेशन सर्टिफिकेट अपने लेके जाने होंगे पूरे ओरिजिनल में, मार्कशीट वगैरह आपके पास में जो जो सर्टिफिकेट्स हैं स्कूल कॉलेज ग्रेजुएशन के जो भी हैं, ठीक है, इनको आपको लेके जाना जरूरी है। ऊपर मैं बता चुका हूँ ओरिजिनल और दो दो अटेस्टेड फोटोकॉपी लेकर जानी है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे provisional oblique online education certificate should be certified ink signed by the head of the educational institute of concern board oblique university. तो अगर आपने कोई भी ऑनलाइन एजुकेशन सर्टिफिकेट है आपके पास में तो उसके भी आपके पास में ओरिजिनल यानी कि इंक साइंड कॉपी होना जरूरी है। उसके बाद में है दोस्तों candidate with matric certificate from open school should bring school leaving certificate countersign by B O oblique D O. ठीक है, तो दोस्तों अगर आप मैट्रिक हैं और ओपन स्कूल से आपने मैट्रिक की है तो आपके लिए अपने साथ में स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट ले जाना ज़रूरी है, वो भी काउंटर साइन होना चाहिए बीईओ या फिर डीईओ से। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों आपको लेके जाना है जो nativity certificate, caste certificate, religious religion certificate, character certificate, NCC certificate, relationship certificate if you have, ठीक है। तो ये है दोस्तों वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना यार, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। जय।